हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टॉक मार्केट से करोड़पति बनने का एक आसान सा तरीका बता रहा हूं। और ये करोड़पति बनना भी हो सकता है, ये अरबपति बनना भी हो सकता है और ये उससे ज़्यादा भी हो सकता है। ये सब डिपेंड करेगा कि हम कितना पैसा मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन करोड़पति बनना तय है। हम जितना मर्जी छोटा पैसा लगाएं करोड़पति फिर भी बन सकते हैं। तो यहाँ पर पांच रूल हैं, यहाँ पर फाइव स्टेप्स हैं। तो यहाँ पर रूल्स कहना गलत है, ये पांच चीजें आपको करनी है जिससे हम यहाँ पर स्टॉक मार्केट में आ, करोड़पति बन सकते हैं। सबसे पहली बात है कि आपको अपनी मंथली इनकम से एक particular percentage every month market में लगानी है। आपने कभी भी ऐसा नहीं करना कि इस महीने मेरा ये खर्चा आ गया या इस महीने मेरा कुछ और खर्चा है, इस महीने मोबाइल लेना है या फिर किसी की शादी है या किसी की आ, यहाँ पर आ, आपने घर बनाना है। कुछ भी रीजन हो, आपने अपनी एक पर्टिकुलर परसेंटेज डिसाइड करनी है, अपनी एक अमाउंट डिसाइड करनी है कि ये अमाउंट मैंने अपनी वेल्थ क्रिएशन के लिए स्टॉक मार्केट से करोड़पति या अरबपति बनने के लिए लगानी ही लगानी है, चाहे जो मर्जी हो जाए। तो इसका तरीका क्या है, सपोज किसी की income thirty thousand rupees per month है, तो थर्टी थाउजेंड पर मंथ में से ट्वेंटी परसेंट आप अलग निकाल दो, यानी कि सिक्स थाउजेंड रुपीज। अब ये स्टॉक मार्केट के लिए हो गया, आपने इस इसको इस पैसे को स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है और अपनी इनकम को ट्वेंटी फोर थाउजेंड ही मानकर चलना है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर सपोज किसी की इनकम फिफ्टी थाउजेंड है तो फिफ्टी थाउजेंड में से ट्वेंटी परसेंट निकाला, यानी कि टेन थाउजेंड निकाल दिया स्टॉक मार्केट के लिए कि यहाँ इन्वेस्ट करना है, और बचे हुए फोर्टी थाउजेंड को ही आप अपनी इनकम मानकर चलोगे। ऐसा इसको ऐसे लेकर चलो जैसे हमारा पी एफ डिडक्ट होता है या हमारा इनकम टैक्स डिडक्ट होता है, तो उस केस में भी तो हम बची हुई इनकम को ही अपनी इनकम मानकर चलते हैं, तो वहां कुछ दूसरा ऑप्शन नहीं होता। हम ऐसा कभी नहीं कह सकते कि इस मंथ में पी एफ नहीं डिडक्ट कराऊंगा तो पी एफ के पैसे मुझे दे दो। क्यों? क्योंकि आ, मुझे किसी बीमारी के इलाज के लिए चाहिए, या मुझे आ, किसी की घर में शादी के लिए चाहिए, या मुझे बच्चों की पढ़ाई के लिए चाहिए, या मुझे अपने कपड़े खरीदने के लिए चाहिए। हम कोई भी एक्सक्यूज वहां पर नहीं लगाते। सेम तरीके से वेल्थ क्रिएशन के लिए, अपने आप को करोड़पति बनाने के लिए ट्वेंटी परसेंट बीस परसेंट अपनी इनकम का, मंथली इनकम का स्टॉक मार्केट के लिए रखो, चाहे जो मर्जी हो जाए, कुछ भी हो जाए। अब ये पैसा हमने सपोज रख लिया, नेक्स्ट स्टेप आता है कि इस पैसे को हमने लगाना कहां पर है, इस पैसे को इन्वेस्ट कहां पर करना है। इस पैसे को इन्वेस्ट करने के लिए इंडिया में जो टॉप ट्वेंटी सबसे ऊपर की टॉप ट्वेंटी कंपनीज हैं profit making point of view से, यानी कि जिन बीस कंपनीज का, जिन ट्वेंटी कंपनीज का नेट प्रॉफिट पूरे साल का सबसे ज्यादा है, उन कंपनीज में हम इन्वेस्ट करेंगे। तो इसके लिए क्या तरीका है, आप स्क्रीनर डॉट इन पर जाओगे और स्क्रीनर डॉट इन पर जाकर नेट प्रॉफिट आ, आ, के बेस पर यहां पर सबसे बड़ी से छोटी कंपनीज को सिलेक्ट करोगे और टॉप ट्वेंटी कंपनीज निकल कर आ जाएंगी आ, जिनका नेट प्रॉफिट पिछले साल में सबसे ज्यादा रहा है। अब जो ये टॉप ट्वेंटी कंपनीज लेनी है, इसमें एक काम और करना है कि आ, जो कंपनीज गवर्नमेंट कंपनीज हैं उनको निकाल देना है, यानी कि टॉप ट्वेंटी कंपनीज हमने वो सिलेक्ट करनी है जो प्राइवेट कंपनीज हैं, यानी कि जो नॉन गवर्नमेंट कंपनीज हैं, नॉन पी एस यू कंपनीज हैं।
पब्लिक सेक्टर की नहीं होनी चाहिए, वो अदर देन पब्लिक सेक्टर होनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि पब्लिक सेक्टर कंपनीज क्या करती हैं, जनरली अपने प्रॉफिट को डिविडेंड के रूप में डिस्ट्रीब्यूट कर देती हैं और उनकी ग्रोथ के लिए पैसा नहीं बचता और वो बहुत ज्यादा ग्रो नहीं कर पाती। लेकिन जो पी एस यू कंपनीज से अलग कंपनीज हैं, यानी कि जो जो कंपनीज गवर्नमेंट कंपनीज नहीं है, वो डिविडेंड के रूप में बहुत छोटा सा हिस्सा डिस्ट्रीब्यूट करती हैं और बचे हुए पैसे को कंपनी में ही रखकर वहां पर अपनी कंपनी को और बड़ा बनाने के लिए, ग्रोथ करने के लिए उस पैसे को बिजनेस एक्सपेंशन में लगाती हैं और एवरी नेक्स्ट ईयर उन कंपनीज का बिजनेस लगातार ऊपर आता रहता है। तो यहां पर पहला पॉइंट मैंने बताया, एक पर्टिकुलर फिक्स परसेंटेज डिसाइड करो, एक पर्टिकुलर अमाउंट डिसाइड करो, जितना ज्यादा हो उतना अच्छा, लेकिन मिनिमम बीस परसेंट जरूर डिसाइड करो। उसको एवरी मंथ इन्वेस्ट करो, जैसे पी एफ डिडक्ट होता है, जैसे टी डी एस डिडक्ट होता है, जैसे आपकी कोई अगर होम लोन है उसकी एस I P जाती है, उस तरीके से, यानी कि नो मैटर what आपको वो इन्वेस्ट करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। सेकंड मैंने बताया कहां इन्वेस्ट करना है, top twenty profit making non P S U companies में आपने इन्वेस्ट करना है। अब ये बात बड़ी आसान सी हो गई कि टॉप ट्वेंटी कंपनीज में इन्वेस्ट करना है, लेकिन इन टॉप ट्वेंटी में से कौन सी कंपनी में इन्वेस्ट करना है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है, क्योंकि ऐसा तो कर नहीं सकते कि अगर सैलरी हमारी फोर्टी थाउजेंड है, फोर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट यानी कि एट थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करना है, इस एट थाउजेंड को मैं ट्वेंटी कंपनीज में डिस्ट्रीब्यूट करके इन्वेस्ट करूं, नहीं, ऐसा नहीं करना है। एक महीने में एक ही कंपनी में आपने पैसा लगाना है और वो कौन सी कंपनी होगी, इन ट्वेंटी कंपनीज में जो भी कंपनी सबसे ज्यादा गिरी हुई हो अपने लाइफ टाइम हाई से, उस कंपनी में आपने पैसा लगाना है। ये इतना आसान मैं बता रहा हूं आपको कि जो भी आप बीस कंपनीज हैं, बीस कंपनीज का चार्ट ओपन करो, बीस कंपनीज के चार्ट देखो, अपनी एक वॉच लिस्ट बना लो बीस ट्वेंटी कंपनीज की जो नॉन पी एस यू कंपनीज हैं और हाईएस्ट प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज हैं। अब इनमें परसेंटेज वाइज जो भी कंपनी उस पर्टिकुलर मंथ में जब आप पैसा लगा रहे हो, जो भी कंपनी सबसे ज्यादा डाउन है लाइफ टाइम हाई से अपने, उस कंपनी में आप ये पैसा लगा दो। ये करना है। तो ये थर्ड पॉइंट हो गया कि किस कंपनी में लगाना है। उसके बाद में फोर्थ पॉइंट है कि क्या नहीं करना है। यहां पर स्टॉप लॉस वाली अप्रोच नहीं लगानी है, यानी कि जो लोग ऐसा करते हैं कि आ, अभी हमने हंड्रेड रुपीज पर कोई चीज परचेज की, अगर ऊपर गया तो वन थर्टी पर सेल करेंगे, लेकिन अगर हंड्रेड से नीचे, नाइंटी से नीचे चला गया तो हम टेन रुपीज का लॉस लेकर निकल जाएंगे। ये अप्रोच नहीं लगानी है। ये अप्रोच कभी भी वेल्थ क्रिएशन के लिए नहीं की जाती। ये एक छोटी सी इनकम के लिए, लगातार प्रॉफिट मेकिंग के लिए एक डिसिप्लिन्ड अप्रोच से फुल टाइम ट्रेडर्स के द्वारा की जाती है। ये अप्रोच कभी भी वेल्थ क्रिएशन के लिए नहीं की जाती कि हम एक जॉब में हैं या बिजनेस में हैं या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में हैं, अपनी इनकम का ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो वहां पर ये स्टॉप लॉस वाली अप्रोच नहीं लगती। स्टॉप लॉस वाली अप्रोच के लिए आप मानकर चलो हमें फुल टाइम ट्रेडर होना चाहिए। अब यहां पर मैं फुल टाइम ट्रेडर बनकर करोड़पति या अरबपति बनने की बात नहीं कर रहा हूं। मैं यहां पर अपने बाकी काम के साथ अपनी इनकम के एक छोटे से पार्ट को मार्केट में इन्वेस्ट करके उससे करोड़पति और अरबपति बनने की बात कर रहा हूं। तो यहां पर स्टॉप लॉस वाली अप्रोच नहीं लगानी है। अगर आपको लगता है कि ये स्टॉक ऐसा है जिसमें नीचे आने पर डर लगेगा, उस स्टॉक में पैसा ही मत लगाओ।
सिर्फ और सिर्फ उन कंपनीज में पैसा लगाओ जिन कंपनीज के स्टॉक प्राइस के नीचे आने से, बाइंग प्राइस से और नीचे आने से आपको वो और ज्यादा अच्छा लगे, और ज्यादा सस्ता नजर आए, और इस बात की आपको आपकी कॉमन अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से ये आपको आश्वासन हो, ये आ, आपको सेटिस्फेक्शन हो, ये समझ हो कि ये वापस लाइफ टाइम हाई जाएगा ही जाएगा और ऊपर भी जाएगा, लगातार ऊपर जाएगा। तो सिर्फ उन कंपनीज में इन्वेस्ट करो जहां पर आपको नीचे और जाने का या नीचे ही खत्म हो जाने का कंपनी का डाउट ना हो। अगर ये डाउट है उन कंपनीज में पैसा मत लगाओ, यानी कि स्टॉप लॉस वाली स्ट्रेटजीज को आप फॉलो मत करो। वो वेल्थ क्रिएशन के लिए नहीं है, वो ट्रेडिंग इनकम के लिए है और वो सिर्फ और सिर्फ फुल टाइम ट्रेडर्स का काम है, वो पार्ट टाइम ट्रेडर्स का या इन्वेस्टर्स का काम नहीं है। पॉइंट नंबर फाइव, यहां पर पॉइंट नंबर फाइव उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना बाकी हमारा कोई भी यहां पर पार्ट है। तो पॉइंट नंबर फाइव हमारा यहाँ पर जैसे मैंने बताया उतना इंपॉर्टेंट है जितना बाकी सारे हैं। पॉइंट नंबर फाइव है, लालच में आकर आप डेरिवेटिव्स करना शुरू नहीं कर देना। ऐसा मत करना कि बहुत ज्यादा जल्दी रिच बनने की आ, लालसा में यहाँ पर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करना शुरू कर दो या ऑप्शंस में ट्रेड करना शुरू कर दो। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, फ्यूचर एंड ऑप्शंस ये स्टॉप लॉस के साथ काम किए जाते हैं। स्टॉप लॉस अगर फ्यूचर एंड ऑप्शंस में आप नहीं लगाओगे तो सारा पैसा बहुत जल्दी खत्म हो सकता है। एंड और क्योंकि स्टॉप लॉस यूज करने का जो तरीका है या जिसके लिए वो बना है वो सिर्फ और सिर्फ फुल टाइम ट्रेडर्स के लिए बना है, वो पार्ट टाइम ट्रेडर्स के लिए या इन्वेस्टर्स के लिए नहीं बना। तो यहां पर ना तो स्टॉप लॉस वाली स्ट्रेटजी यूज करनी है और ना ही लालच में आकर, ग्रीड में आकर, जल्दी पैसा बनाने के लालच में आकर आपने फ्यूचर एंड ऑप्शंस यूज करना है। तो ये चीजें नहीं करनी है। और एक और यहां पर जो पॉइंट नंबर सिक्स है, पॉइंट नंबर सिक्स है कि कभी भी उधार का पैसा लेकर मार्केट में नहीं लगाया नहीं लगाना। जैसा मैंने आपको बताया, अपनी मंथली इनकम का ट्वेंटी परसेंट या उससे ज्यादा, अगर उससे ज्यादा लगा सकते हो अगर आपके खर्चे कम है या इनकम थोड़ी सी अच्छी है, तो आ, अपने पैसे को ही मार्केट में लगाना है, अपने पैसे को ही इन्वेस्ट करना है। कभी भी किसी से भी लोन लेकर मार्केट में पैसा नहीं लगाना है। तो ये सिक्स रूल्स हैं। इन सिक्स रूल्स में फर्स्ट थ्री रूल्स हमने बात की क्या करना है और सेकंड थ्री रूल्स हमने बात की क्या नहीं करना है। फर्स्ट थ्री रूल्स क्या थे कि एवरी मंथ पैसा लगाओ। रूल नंबर टू क्या है, जो यहाँ पर स्टेप नंबर टू है, रूल नंबर नहीं कहेंगे, स्टेप नंबर टू है top twenty profit making non P S U companies में पैसा लगाओ। पॉइंट नंबर थ्री क्या है? पॉइंट नंबर थ्री है कि इन top twenty profit making non P S U companies में जो भी कंपनी सबसे ज्यादा डाउन है उस कंपनी में पैसा लगाओ। पॉइंट नंबर फोर क्या है? पॉइंट नंबर फोर है नो स्टॉप लॉस। यहां पर कभी भी उन स्ट्रेटजीज को यूज मत करो।
जो स्ट्रेटजीज आपको हंड्रेड रुपीज पर बाय करके नाइंटी पर बेचने के लिए कहती हूँ, यानी कि नुकसान में कुछ भी बेचने की जरूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस कंपनी में नीचे जाने पर डर लगेगा, ये कंपनी खत्म हो सकती है, उस कंपनी में पैसा ही मत लगाओ। पॉइंट नंबर फाइव, लालच में आकर डेरिवेटिव्स इस्तेमाल मत करो। यहाँ पर डेरिवेटिव्स में ट्रेड मत करो, यानी कि ऑप्शंस या फ्यूचर्स में ट्रेड मत करो, सिर्फ और सिर्फ कैश मार्केट में इक्विटी में ट्रेड करो, इन्वेस्ट करो। पॉइंट नंबर सिक्स, लालच में आकर अगेन जल्दी पैसा बनाने के लालच में आकर पैसा उधार लेकर मत लगाओ। यहां पर उधार लेकर पैसा लगाने से अगर मार्केट नीचे आ जाए तो उसके ऊपर इंटरेस्ट भी पे करना पड़ता है, और अगर सामने वाले को पैसे वापस देने पड़े तो यहां पर लॉस में लेकर उसको वापस भी करना पड़ता है। तो यहाँ पर लॉस भी हो जाता है उस चक्कर में, और जो इंटरेस्ट गया वो अलग, और हमारा मनोबल डाउन हुआ वो अलग। तो ये सिक्स पॉइंट्स हैं। इन सिक्स पॉइंट्स को कोई भी इंसान बड़ी सिंप्लिसिटी के साथ अगर मार्केट में टेन फिफ्टीन ईयर्स इसको यूज कर ले तो अरबपति और करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। अब यहाँ पर कितना पैसा बनेगा ये इस चीज के ऊपर डिपेंड करेगा कि हम एवरी मंथ कितना पैसा लगा पाते हैं। तो ये अप्रोच हर किसी के लिए है। अगर किसी की इनकम सिर्फ टेन थाउजेंड है वो टू थाउजेंड रुपीज लगाना शुरू करे, लेकिन अगर किसी की इनकम वन लाख है तो वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लगाना शुरू करे, लेकिन अगर किसी की इनकम यहाँ पर टेन लाख है तो टू लाख रुपीज लगाना शुरू करे, और उससे ज्यादा है तो मीन्स ये फिक्स परसेंटेज है, मिनिमम ट्वेंटी परसेंट जरूर लगाओ। और अगर किसी रीजन से आप मिनिमम ट्वेंटी परसेंट नहीं लगा पा रहे हो ना, तो रीजंस फाइंड आउट करो कि मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूं, मेरे खर्चे कहां ज्यादा हैं, कहां रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है, और अगर खर्चे ज्यादा हैं तो इनकम बढ़ाने के लिए अपने स्किल्स को डेवलप करो, मींस यहां पर वर्क करो, स्किल्स डेवलप करो, अपनी इनकम बढ़ाओ, जिससे अस्सी परसेंट आपके इनकम में आपके खर्चे चल सकें और बीस परसेंट पैसों को आप मार्केट में यहां पर एक रिलीजियस तरीके से, एक रूटीन के साथ आप लगा सको और अपने आप को बढ़ता हुआ देख सको। यहाँ पर आ, मेरा मन था कि मैं आपके साथ एक सिंपल तरीका किसी भी कॉमन इंसान के लिए आ, करोड़पति बनने का जो अपना सपना होता है उसको पूरा करने का एक तरीका बता सकूं। इसलिए मैंने आपको स्टॉक्स भी बताया कि टॉप ट्वेंटी स्टॉक्स कैसे कर सकते हैं हम, और इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो भी बना दूंगा कि how to find out top twenty profit making non P S U companies. इसकी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा और वो वीडियो जल्दी ही आ जाएगी आपके साथ में, आपके सामने। तो यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो I will request कि सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी सब्सक्राइब कराएं। और आ, कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लर्निंग करते रहिए। जय हिंद, टेक केयर।